अकाउंटिंग नो प्रॉब्लम मैं आपका स्वागत है मैं हूँ आर्टी तेली प्रायम के इस वीडीो सीरीज में आज के अधियागा में आप जानेंगे लेजर क्या है और जर्णल से लेजर में पोस्टिंग कैसे की जाती है पिछली वीडियो में हमने एक जर्णल क्या है इसमें ट्रंजक्षन कैसे रिकॉर्ड करते हैं यह बताया था अब हम आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि हमनी जो transaction record किये हैं उनके आधाय पर हम से कोई पूछे कि कुल कितने रुपे नकद आए और कितने रुपे नकद गए और कितने बचे हैं तो हम क्या और कैसे जवाब देंगे तो यहां हमें जर्नल में cash account से संबंधित एक-एक entry को ढूनना होगा और फिर उनका जोड़ बाकी करके ये बताना होगा कि कुल कितने रुपे नकद आए, कितने गए और क्या बचा है इस तरह के जोड़ बाकी या हिसाब किताब से बचने का स्थाई समाधान है कि हमने जर्नल में जो transaction entries की हैं उन्हें छाट कर यानी उन्हें classify करके उनकी posting संबंधित account में कर दें इसे एक उदाहरन से समझ लेते हैं जैसे कि हमारे जर्नल में cash account से संबंधित जितने भी transaction हैं हम उन्हें चाट लेंगे और फिर ak करके उनकी posting cash account में कर देंगे और इसी तरह journal की सभी entries चाट कर यानि उन्हें classify करके उनकी posting समबंधित account में कर देंगे टेली की इस video series में हमने आपको पहले बताया था कि account यानि खाता क्या होता है चलिए एक बार फिर आपको समझा देते हैं कि खाते क्या होते हैं जब किसी व्यक्ति विशेश, वस्तू, सेवा या आयवय इत्यादी से संबंधित समस्त लेन देन एक निश्यत स्थान पर तिथिवार और नियमानुसार रखे जाते हैं तो उसे खाता यानि अकाउंट कहते हैं किसे भी खाते के दो पक्ष होते हैं debit side और credit side debit side left की तरफ होता है और credit side right की तरफ होता है हम इसे एक उदारन से समझ लेते हैं जैसे हमने राम से 10,000 रुपए उधार लिये और टुकणों में उसे वापस चुका दिये। देखे, राम का खाता कुछ इस तरह का दिखेगा। यहाँ आप देख सकते हैं, जब हमें राम से रुपए प्राप्थ हुए हैं, तो हमने उन्हें क्रेडिट साइड में लिखा है, और जब हमने राम को रुपए वापस किये हैं, तो उन्हें डेबिट साइड में लिखा है। जब बहुत सारे account किसी पुस्तक में रखे जाते हैं तो उस पुस्तक को ledger कहते हैं और हम अपने सभी खातों को एक इस्थान पर बना रहे हैं तो ये इस्थान हमारा ledger कहलाएगा हमारी पहली एंट्री Capital Account से संबंधित है तो पहले हम Capital Account बना लेते हैं यह देखिए हमारा Capital Account बन गया है अब हम देखते हैं कि जर्णल में Capital Account से संबंधित कितनी एंट्रीज है जर्नल में capital account से संबंधित एक ही entry है वहां उसकी posting capital account में कर देते हैं यहाँ पर एक महत्वपूर्ण बात ध्यान रखें कि हम जिस भी entry की posting करेंगे वो journal में यदि credit की है तो account में भी उसकी posting credit में ही होगी और यदि journal में वो entry debit की है तो account में उसकी posting debit में ही होगी यह देखिए हमारी पहली entry में capital account एक लाख रुपए से credit हुआ है और हम जिस account में posting करने जा रहे हैं उसका नाम भी capital account है तो क्या यहाँ capital account के अंदर एक लाख रुपए capital account के ही credit करेंगे यह तो ठीक नहीं लग रहा है और ऐसा करते भी हैं तो इस account में देखने से यह मालूम नहीं पड़ता कि हम जिस entry की posting कर रहे हैं उसका प्रभावित होने वाला दूसरा पक्ष कौन सा है जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ दूसरा पक्ष कैश है तो इसका समधान यह है कि हम इसकी posting तो credit में ही करें सिर्फ इस entry के साथ प्रभावित होने वाला जो दूसरा account है जो कि यहाँ पर cash account है उसका नाम यहाँ लिग दें हमने इस entry की posting कर दी है उसकी पहचान के लिए हम इसका color yellow कर देते हैं अब हम cash account बना लेते हैं और journal में cash से संबंधित जितनी भी entries है उन्हें देख लेते हैं यह देखिए cash से संबंधित सारी entries को हमने highlight कर लिया है अब हम cash की पहली entry ले रहे हैं यह debit की entry है तो हमें इसकी posting तो cash account में debit में ही करनी है सिर्फ particular में हम दूसरे पक्ष का नाम लिग देंगे इसे तरह cash account से संबंधित बाकी सभी entries हम कर लेंगे हमने cash account से संबंधित सभी entries की posting कर ली है और अब इसी तरह बाकी सभी account बना कर उन accounts में journal से posting कर देंगे हमारी journal की सभी posting उनसे संबंधित accounts में यानि लेजर में हो गई है अब हम एक बार देख लेते हैं कि कोई entry छूटी तो नहीं है यह देखिए यहाँ पर सभी transaction पीले दिखाई पड़ रहे हैं यानि सभी posting हो गई है अब हम इन सभी accounts के दोनों पक्षों की जोड लगा लेते हैं साथी दोनों पक्षों का difference भी निकाल लेते हैं यही difference in accounts का balance कहलाता है देखिए capital account में एक ही entry है इसका मतलब यही इसका balance है अब cash account के दोनों पक्षों का जोड लगा कर जिस और का total ज्यादा है उसमें से कम वाला amount घटा देते हैं यह इस खाते का balance आ गया है इस तरह अब हम से कोई cash account के बारे में पूछे तो हम बता सकते हैं कि हमारे पास कुल एक लाग पचातर हजार रुपए आए जिसमें से 88,100 रुपए चले गए और 86,900 रुपए शेश है अब हम इसी तरह जोड बाकी करते हुए नीचे की और बढ़ते हैं यह देखिये यहाँ पर purchase account में दो entries है इन दोनों की जोड ही इस खाते का balance कहलाएगा अब ही हमने सारे खातों का balance देख लिया अब आगे समझते हैं टैली में हमें posting का काम नहीं करना पड़ता है जब हम अलग-अलग voucher के माध्यम से journal entries करते हैं तो उसके साथ ही posting भी अपने आप हो जाती है इसके बाद वाली वीडियो में हम आपको बताएंगे कि trial balance क्या है तथा हमने लेजर में जो posting की है उसके आधार पर हम तलपट यानि trial balance कैसे बनाते हैं